Hello everyone, welcome back to my channel. तो हम लोग दिख रहे हैं सुबह सुबह <laughs> पाँच बजे, साढ़े पाँच बज रहे थे। उस समय ही हम लोग स्टेशन पे आ गए थे, ट्रेन में है, जा रहे हैं ससुराल। तो ससुराल इस वजह से जा रहे हैं कि बेबी का होने वाला है फंक्शन। मेरे दोनों twins पहली बार चल रहे हैं अपने घर ससुराल। वहाँ पे जो बच्चे पैदा होते हैं ना, उनका जो फंक्शन होता है वो किस तरीके से होता है वही है आपको आज मैं दिखाने वाली हूँ। तो आज पूरे 7 महीने बाद बच्चे चल रहे हैं दोनों twins ससुराल। तो बस ट्रेन से हम लोग जा रहे हैं, पूरी ट्रेन खाली ही थी, बहुत अच्छी जर्नी थी। और पहली बार मेरे बच्चे भी ट्रेन का मज़ा ले रहे हैं। और कुछ इस तरीके से बाहर का सीन, और बस लेकर के बैठी हूँ। बहुत ठंड था ना, सुबह पाँच ही बजे हम लोग स्टेशन पे आ गए थे, साढ़े पाँच की छः बजे की ट्रेन थी, ऐसा कुछ था। फिर टुक टुक को भी मैंने कैप लगा दिया था, हम लोगों ने गर्म कपड़े पहन लिए थे। और देवर और मेरा जो बच्चा है ना, दीदी का बेटा, वो दोनों आए हुए थे क्योंकि काफ़ी सामान था, लेकर उतरते कैसे, इस वजह से। तो, तो अपने चारों बच्चों के साथ 7 महीने के बाद फर्स्ट टाइम ट्रेन की जर्नी हो रही है। और बस थोड़ी ही देर में दो ढाई घंटे का रास्ता है तो हम लोग पहुंच जाएंगे घर। और बाहर का ये व्यू बहुत ही मस्त था।
अब से ही
बल्बिया कहाँ से पकड़ के? हाँ?
खड़ा था दादी के अपने।
बल्बिया कहाँ? बल्बिया कहाँ? हाँ हाँ।
तो यहाँ पे अम्मा और ननंद हैं, दोनों लोग खिला रहे थे। काफ़ी टाइम हो गया था पहुँचे हुए, दो ढाई घंटे हो गए थे। बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था वीडियो कैसे शूट करूँ। और अर्श सो रहे हैं, दर्श जगे हैं। तो बस सुबह सुबह का टाइम है यहाँ पे, लगभग बारह बजे कथा आज सुननी है। आज बच्चा होने के बाद फर्स्ट टाइम कथा सुना जाता है माता पिता को। तो मेरी देवरानी और मैं दोनों लोग साथ में ही कथा सुनेंगे। और यहाँ पे बच्चों की हो रही है सुबह की मालिश। दस बज रहा था, दीदी कर रही थी मालिश। और यहाँ पे ये संत प्रदीप मेरा जो देवर है ना, ये अपना आगे इस तरीके से कमरा टाइप का बनाया है। और टुक टुक यहाँ पे मस्ती कर रही हैं, उनको बड़ा मज़ा आ रहा है। बच्चे भी काफ़ी टाइम बाद आए हैं ससुराल, कुछ रीज़न था जो इतने टाइम बाद आना हुआ यहाँ पे। और ससुराल में व्लॉग मैं बहुत ही कम बनाती हूँ, लेकिन बेबी का फंक्शन था तो मैंने कहा नहीं चलो किसी ना किसी तरीके से शूट करूँगी वीडियो। तो मैंने कहा करना भी चाहिए, बातें हो रही थी कि काफ़ी मज़ा आ रहा था। और यहाँ पे <laughs> मेरा जो देवर है प्रदीप, उसी ने ये रूम अपना बनाया हुआ है कुछ इस तरीके से। दीदी वगैरह भी हैं। तो ससुराल में काफ़ी ही ज़्यादा का टाइम बाद सबसे मिलना हो रहा था। पति देव जी कलर लगा करके आ गए, यहाँ लेटे हुए बाबू को खिला रहे थे। तो बिल्कुल समय नहीं मिल रहा था, शूट कैसे करूँ, इतना काम भी था, इतना बिजीपन भी था। और नीचे देवर जी लगवा रहे थे कलर पाँव में, नाउन लगाने आती है, कथा सुनना है ना दोनों लोगों को, देवर जी भी सुनेंगे और हम भी सुनेंगे। तो जेठानी देवरानी दोनों साथ में ही मिल कर के कथा सुनना है। और यहाँ पे प्रसाद की तैयारी चल रही है। तो मेरा बहुत बड़ा परिवार है और इस घर में पांच बहुएं हैं, जिसमें से हम बड़े हैं, हमसे बड़ी एक है, उसके बाद एक छोटी है, फिर सबसे छोटी है।
और एक एकदम छोटी है, एकदम छोटी वाली यहाँ पे मम्मी के साथ काम करवा रही है। तो इस तरीके से मेरी देवरानी जो है मेरे बाद वाली, वो मेरी सगी देवरानी, उसको भी लड़का हुआ है। तो इस वजह से वो देवरानी जेठानी दोनों मिल कर के आज कथा सुनेंगे। तो यहाँ प्रसाद बन रहा है और फिर मैं आ गई हूँ कलर लगवाने के लिए। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी गांव में किस तरीके से बच्चा होने का जो फंक्शन होता है वो किस तरीके से होता है, गांव में किस तरीके से कथा होती है, क्या क्या कुछ होता है, वो सब आज के व्लॉग में दिखाऊंगी। कोशिश करूँगी ज़्यादा से ज़्यादा शूट करने का, अदरवाइज़ मेरे दोनों twins है, मुझे बिल्कुल समय नहीं मिलता है आजकल वीडियो डालने का, वैसे भी लेट लेट जा रहा है। और ये मेरी सबसे छोटी सास है, बर्तन धुल के ले जा रही थी। रिद्धि मस्त है, मनीषा को आप पहचान गए होंगे। और यहाँ पे फिर आ गई मेरी देवरानी कलर लगवा दे। ये है मेरी सगी देवरानी जो कलर लगवा रही है और नाउन है कलर लगा रही है। कथा या कोई भी शुभ कार्य होता है तो नाउन को बुलाया जाता है, वही सब काम करती है साइड वाला, बस कलर वगैरह लगा रही है, सब तैयारी हो रही है। नीचे बुंदिया भी बनेगी, बुंदिया की मिठाई, तो वो भी काम चल रहा है। इतना जल्दी जल्दी कुछ समझ में नहीं आ रहा था, फिर कैसे तैसे दोनों बच्चों को सुलाते हुए फिर लेट हो गया था, मैं ही लेट पहुंची थी यहाँ पे, बाकी देवर देवरानी दोनों बैठ गए थे आके। फिर यहाँ पे कथा सुनने के लिए आ गए हैं और पंडित जी तो पहले से ही आ गए थे, पंडित जी को वेट भी करना पड़ गया था पैंतीस मिनट। तो बस यहाँ पे आके बैठ गए हैं। टुक टुक हैं, टुक टुक थोड़ा सा कहते नहीं है आ, मतलब अभी इनके एज के कोई बच्चे नहीं है, थोड़ा सा घबरा भी रही थी, तो मैंने कहा ठीक है पीछे बैठा देते, मोबाइल देते थे देखने के लिए। तो ये है मेरे देवर देवरानी और मैं, मेरे हस्बैंड जी, तो बस चारों लोग मिल कर के बैठ के यहाँ पे सत्यनारायण भगवान की कथा सुनेंगे। तो ज़ोर से जयकारा लगाइए, सत्यनारायण भगवान की जय। तो मेरे देवर देवरानी को दूसरा बच्चा है लड़का, और पहली एक लड़की जो लड़का हुआ है अभी उसी की कथा सुन रहे हैं यहाँ पे। और मेरे दोनों twins हुए हैं लड़के, मेरे तीसरे बच्चे हैं, तीसरे दोनों twins हैं और दो पहले लड़कियाँ हैं। ये है रिद्धि भी रेडी होके आ गई है और बस कथा स्टार्ट होने जल्दी, जोत जल गई है यहाँ पे। तो इसके बाद यहाँ पे गांठ लगाई जाती है, आ, क्या बोलते हैं गांठ, मतलब चुंदरी में मेरे और हस्बैंड जी के गमछे में इस तरीके से होता है। उस गांठ में पैसे कुछ लेकर के नाउन गांठ लगा देती है ताकि बाद में उसको जो पैसे रहते हैं वो मिल जाते हैं। तो बस यहाँ पे कथा स्टार्ट होने लग गई है और ये लगभग ढाई तीन घंटे की कथा होती है, पता नहीं देखते कितना टाइम लगता है। तो बस यहाँ पे दक्षिणा वगैरह चढ़ रहा है और ये कथा स्टार्ट हो गई है। तो बच्चा होने के सवा महीने के बाद ही कथा सुना जाता है, बट जानते दोनों twins मेरे ऑपरेशन से हुए थे और बहुत ही छोटे थे, ला पाना यहाँ पे संभव नहीं था और फिर डिले डिले होते रहा। बड़ी सास जो थी हमारे परिवार में कोई ख़त्म हो गया था तो भी लग गया था सूदक, फिर उसके बाद देवर देवरानी को लड़का हुआ तो सूदक कट गया। तो इतना लॉन्ग टाइम कुछ ना कुछ होता रहा, नहीं हो पा रहा था। फाइनली आज के दिन ये चीज़ हो रहा है। तो कुछ ना कुछ रीज़न था जिस वजह से हम लोग कथा नहीं सुन पा रहे थे। लगभग मेरे twins दोनों सातवें महीने में चल रहे हैं, तो अब जाके ये मौका मिला है भगवान की कृपा से कथा सुनने का। तो कुछ इस तरीके से फिर लास्ट में बच्चों को लाया गया, देवरानी अपने बच्चे को गोद में लिए, एक को मैंने पकड़ा है मेरे बच्चे को और एक को हस्बैंड जी पकड़े हैं, क्योंकि इन्हीं के नाम से कथा सुनी जा रही। बस हवन हो रहा है, बस हवन होने के बाद फटाफट से आरती हो जाएगी। तो गांव के लोगों को भी न्योता दिया जाता है, कथा में आते हैं। यहाँ पे आ, सीधा लेके आते हैं, आटा दाल चावल खटाई इस तरीके से चढ़ाते हैं और दक्षिणा चढ़ाते हैं और यहाँ पे बैठे भी हैं लोग। तो इस तरीके से यहाँ पे चलता है। और शाम में भी गाना बजाना है। गांव वाले जितने भी हैं, नाते रिश्तेदार <laughs> पटीदार जो भी हैं, सब लोग कह रहे थे कि दो दो लड़के हुए हैं, तीन तीन नाती हुए हैं, अम्मा को तो कब करवाओगी। तो यही चल रहा था। तो इस वजह से आज गाना बजाना भी है, जो बच्चा होने के बाद गाना बजाना था वो भी। तो बस फटाफट से आरती हो जाएगी और पूजा पाठ करके अंदर आ गई हूँ मैं। ये है मेरी देवरानी तीसरे नंबर वाली, और पीछे ननन थी। यहाँ पे सब बच्चा पार्टी बैठे हुए हैं। ये हैं खुशबू, निशा, मनीषा, यही लोग मेरे दोनों twins को संभाल रहे थे। दर्श हो गए हैं, अर्श जग गए हैं। मेरी आवाज़ यहाँ पे म्यूट हो गई है। एक्चुअली पता नहीं क्या हुआ, कैमरे का कोई फंक्शन या सेटिंग में कुछ गड़बड़ हो गई, जिस वजह से म्यूट हो गया है, आवाज़ नहीं आ रही थी। इस वजह से मुझे बैकग्राउंड से आवाज़ देना पड़ रहा है। तो इस तरीके से पूरा घर <laughs> फैला हुआ है, मेरा कमरा भी देख रहे होंगे आप, और पूरा बच्चा पार्टी यहाँ पे आकर के बैठा हुआ है। टुक टुक सो गई थी बीच कथा में, फिर उसको ला करके यहाँ लिटा दी, वो उठ भी गई हैं। और फिर रात में मैं डायरेक्ट आपसे यहाँ मिल रही हूँ। ये है जम्मू का प्रसाद, और बच्चे के लिए सब लोग कुछ ना कुछ लेके आए थे, कपड़े हो गए, ननद वगैरह, चांदी के सामान वगैरह। उसका मैं अलग से वीडियो डालूँगी अगर समय मिलेगा। तो बच्चे का फंक्शन है तो बच्चों के लिए कपड़े लाना और ननंद, नाते, रिश्तेदार सब काफ़ी कपड़ा मिला बच्चों को। और चांदी का सामान, चांदी का तो बस अपने ही लोग, ननंद वगैरह यही लोग दिए हैं। तो इस तरीके से चल रहा है। और बाबू को यहाँ पे आया ना, सर्दी जुकाम इतना जकड़ लिया है, पहले से ही बीमार थे ये लोग, दो दिन पहले से बुखार वगैरह आ रहा था। तो नेबुलाइज़र की जो मशीन है वो लेकर के यहाँ पे आए हैं। तो वही हस्बैंड जी कर रहे थे नेबुलाइज। और रात में मैं आपसे मिल रही हूँ, यहाँ पे गाने के लिए औरतें इकट्ठा होने लग गई हैं गांव से। गांव का शुद्ध खाना, कढ़ी वगैरह ये सब बना था। उसके बाद खाना वाना खाने के बाद गांव की लेडीज़ों को बुला करके गाना बजाना होता है बच्चा होने का, तो वही हो रहा है यहाँ।
सौंप्या मोरा कुमारी लिखया माधु।
धीरे धीरे और भीड़ होती जाएगी। और अंदर का मैं दिखा रही हूँ, यहाँ पे नंदे वगैरह बैठी हुई हैं, एकदम खचाखच भरे हैं। वैसे परिवार ही के लोग ज़्यादा हो जाते हैं क्योंकि इतना बड़ा परिवार है, पूछिए मत। तो यहाँ पे बुआ जी हैं, वो डांस कर रही हैं।
बराबर पढ़ूंगी पिया चौखट पे पैर पिया जब मैं धरूंगी। चौखट पे पैर पिया जब मैं धरूँगी। चौखट पे पैर पिया जब मैं धरूँगी। सास और ननद को बाहर करूँगी। सास और ननद को मैं बाहर करूँगी। पिया
रानी कंगना
पे ननद वगैरह भी सब लोग डांस कर रहे थे और मैं बिल्कुल शूट नहीं किया, ये मेरी ननद ने ही शूट किया है क्योंकि बच्चों की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, इस वजह से उनको सिकाई करना ये सब में मैं लगी रही रात भर। और यहाँ पे ये कटोरियाँ हैं, मिठाई हैं, यहीं पर औरतों को, जितनी भी औरतें आई हैं सभी महिलाओं को दिया जाएगा एक कटोरी पाँच लड्डू। तो कुछ इस तरीके से आज का दिन गया ससुराल में। सुबह कथा हुई, शाम में गाना बजाना हुआ, सब नाचेंगे गाएंगे, बच्चों के लिए गिफ्ट जो लाए थे वो आज सब दिए। मैंने सोचा था जब बांटेंगी तो भी रिकॉर्ड करूँगी और भी डांस वगैरह रिकॉर्ड करूँगी, लेकिन इतना ज़्यादा बच्चों की तबीयत ख़राब हो गई थी, मैं क्या बताऊँ, एकदम से परेशान हो गई थी उन्हीं लोगों को संभालने में। फिर मैंने वीडियो शूट भी नहीं किया और ननद से बोला था तो वो इतना ही शूट कर दी थी। तो इस तरीके से रहा आज का गया व्लॉग। क्या करें, बच्चों से बढ़ के कोई चीज़ नहीं होती, उनका ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो चलिए फिर कल मिलते हैं आपके साथ। और आज वीडियो अच्छा लगा हो तो किसी भी रीजन पे लाइक करिएगा और चैनल पे आए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye everyone.